हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री को ईडी यानी कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की 12 लोगों की एक टीम द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। ये जो पूरी टीम थी, टीम की ओर से पहले मुख्यमंत्री की मुख्यमंत्री से दो घंटे की पूछताछ की गई और इस पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अब ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर वो कौन सी वजहें थी, कौन से कारण थे जिनकी वजह से एक इंपॉर्टेंट पद पर बैठे व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। तो आज इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे। इसका जो मूल कारण है वो है दिल्ली की शराब नीति। तो दिल्ली की शराब नीति क्या है, इससे जुड़े जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो क्या हैं, उन्हीं पर इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। चलिए एक बार वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम जो है वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लेते हैं, यानी कि उन तमाम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा हो जाए जिन पॉइंट्स के जरिए आज हम अपनी इस वीडियो को जो है आगे बढ़ाने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर जब चर्चा की जाती है तो सबसे पहले कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकल करके आते हैं? सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे खबर की। तो सबसे पहले खबर को देखेंगे, खबर के बाद हम दिल्ली की शराब नीति क्या थी उस पर बात करेंगे और जो मुख्यमंत्री हैं और जो दूसरे अन्य व्यक्ति हैं उनको उन पर जो आरोप लगाए गए हैं उन आरोपों को भी देखेंगे और अंत में एक प्रश्न पर भी बात होगी। इसके अलावा ये जो पूरा टॉपिक है आपका जीएस पेपर टू से जुड़ा हुआ है और आप इसे भारतीय राज व्यवस्था और इंडियन सोसाइटी जैसे खंडों से जोड़ करके देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपके लिए एक इंपॉर्टेंट खबर भी है। खबर यह है कि होली के अवसर को ध्यान में रखते हुए दृष्टि संस्थान की ओर से आपकी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए हमारे जो तमाम ऐप्स हैं उन पूरे ऐप्स पर, हमारा जो दृष्टि लर्निंग ऐप है उस पर जो ऑनलाइन कोर्स मौजूद हैं, जो पेनड्राइव कोर्स मौजूद है, टेस्ट सीरीज हो गई, बुक्स हो गई, डीएलपी हो गई, इन पर 50% तक की छूट दी जा रही है। तो अगर आप इस छूट का लाभ उठाना चाहते हैं, अगर आप किसी भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप हमारे नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके भी आप जो है इस पूरे प्रोग्राम से इस पूरी छूट का लाभ उठा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कि खबर क्या है। खबर यही है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तारी किस मामले में हुई है? गिरफ्तारी हुई है शराब नीति के मामले में। उन्हें प्रवर्तन निदेशालय द्वारा कई समन जारी किए गए थे, तकरीबन 10 के आसपास समन जारी हुए थे, लेकिन arvind kejriwal की ओर से किसी भी समन पर जो है जवाब नहीं दिया गया। इसके बाद ईडी की टीम ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और साथ ही दिल्ली हाईकोर्ट ने भी इस पूरी कार्यवाही में अंतरिम अनंतरिम सुरक्षा देने से इनकार कर दिया है, कोई भी इंटरिम ऑर्डर देने से, इंटरिम सेफ्टी ऑर्डर देने से इनकार कर दिया है। तो ये बेसिकली हमारी खबर है जिस खबर पर यहाँ पर हमने बात की। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है दिल्ली की शराब नीति, जिस पूरी पॉलिसी को समझना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और क्या आरोप लगाए गए हैं उन आरोपों को समझना भी इंपॉर्टेंट है। तो जब आप दिल्ली की एक्साइज पॉलिसी की बात करते हैं, शराब नीति की बात करते हैं, तो इसकी शुरुआत होती है नवंबर 2021 में।
इस पॉलिसी को 2022 में प्रपोज किया गया था और 2021 में ये पॉलिसी लागू होती है। अब सवाल उठता है कि 2021 में जब ये लागू हुई थी तो इससे पहले कौन सी नीति चलती थी? इससे पहले अगर आप देखें तो दिल्ली की जो पूर्ववर्ती नीति थी उसके तहत दिल्ली की जो सरकार है वो शराब बिक्री का जो है काम करती थी। तो शराब जो बेची जाती थी वो सरकार की दुकानों के माध्यम से, गवर्नमेंट शॉप्स के माध्यम से बेची जाती थी। लेकिन नई पॉलिसी में क्या हुआ, नई पॉलिसी के माध्यम से शराब का जो है निजीकरण कर दिया गया, यानी प्राइवेटाइजेशन हुआ और अब शराब बेचने का काम जो है वो निजी दुकानों के हवाले कर दिया, यानी कि सरकार शराब बेचने के काम से बाहर हो गई। इसके अलावा इसमें क्या किया गया, इसमें आपका दिल्ली को जो है 32 जोन्स में डिवाइड किया गया और हर जोन में आपको 27 शराब की दुकानें देखने को मिल रही थी। इस पॉलिसी का उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था शराब माफिया और कालाबाजारी को समाप्त करना, राजस्व बढ़ाना, उपभोक्ता अनुभव में सुधार करना और शराब की दुकानों का समान वितरण सुनिश्चित करना। तो इस पूरी पॉलिसी के तहत बेसिकली लॉटरी के माध्यम से जो है आपका रैंडमाइज तरीके से, बहुत रैंडम तरीके से जो है उपभोग, जो आपके जो सेलर्स हैं उन सेलर्स का चयन किया जाता था। इसके अलावा इस पूरी पूरी पॉलिसी में आपका जो लाइसेंसधारी थे उनको नियमों, उनके लिए नियमों को काफी लचीला बना दिया गया, उनको छूट देने का अधिकार दिया गया कि वो शराब पर बहुत ज्यादा डिस्काउंट दे सकते थे। इसके अलावा उन्हें अपनी स्वयं की एमआरपी निर्धारित करने का भी अधिकार दिया गया, यानी अब सरकार शराब की एमआरपी भी डिसाइड नहीं कर रही थी। अब ये जो पूरी पॉलिसी थी, इस पूरी पॉलिसी का जो है जो समग्र प्रभाव रहा वो ये रहा कि दिल्ली सरकार का जो राजस्व है उसमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिली। और साल 2021-22 का डेटा ये बताता है कि सरकार के राजस्व में आपको इस पूरी पॉलिसी की वजह से 27% तक की बढ़ोतरी हुई थी और उस साल जो राजस्व रहा था वो 8,900 करोड़ रुपए के आसपास रहा था। सरकार को इस पूरी पॉलिसी की वजह से 8,900 करोड़ रुपए का फायदा हुआ था। तो ये तो हमने बात की कि शराब की पॉलिसी क्या थी, उस पूरी पॉलिसी को यहाँ पर हमने समझा। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि आखिर आरोप क्या लगाए गए हैं यहाँ पर। अगर आप आरोपों की बात करें तो दिल्ली में नियम ये कहते हैं कि अगर दिल्ली की सरकार किसी भी नीति को लागू करती है, किसी भी नई नीति को लेकर के आती है या फिर किसी पुरानी नीति में अगर बदलाव किया जाता है तो बदलाव केवल तभी किया जा सकता है, सबसे पहले उस संबंध में जो प्रस्ताव है वो प्रस्ताव आपका कैबिनेट के सामने पेश होगा और कैबिनेट की मंजूरी के बाद उस प्रस्ताव को एलजी यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर उपराज्यपाल के पास भेजा जाएगा। लेकिन इस मामले में क्या देखने को मिला, इस मामले अगर जो है इसका इस पूरी इस पूरे प्रोसेस को फॉलो नहीं किया जाता है तो ये माना जाता है कि दिल्ली उत्पाद शुल्क नियम 2010 और व्यापार लेन देन sorry business transaction act business transaction rules 1993 इनका उल्लंघन हुआ है। अब हुआ क्या, मौजूदा मामले में क्या हुआ? मौजूदा मामले में दरअसल ये हुआ कि दिल्ली के प्रशासन की ओर से इस पूरी नीति में जो शराब नीति थी उसमें बदलाव किया गया था, लेकिन वो बदलाव जो था वो आपका लेफ्टिनेंट गवर्नर के सामने, उपराज्यपाल के सामने पेश नहीं किया गया। और पेश नहीं किया गया वो बात तो ठीक थी, ये तो पहला आरोप रहा। लेकिन आरोप जो सबसे बड़ा है वो ये है कि जो पॉलिसी पेश नहीं की गई थी, जो जो प्रोविजंस थे वो पेश नहीं किए गए थे, उन प्रोविजंस की वजह से दिल्ली सरकार का जो राजस्व है उसको बहुत बड़ा नुकसान हुआ। ऐसा माना जाता है तकरीबन 580 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। नुकसान किस तरह से हुआ था? तो नुकसान में बेसिकली जो प्रावधान थे वो क्या क्या थे? सबसे पहले तो दिल्ली प्रशासन की ओर से जो जो कॉन्ट्रैक्ट लाइसेंस शुल्क होता है, तकरीबन एक करोड़ रुपए का जो शुल्क था उसको वेव कर दिया गया, उसको माफ कर दिया गया, इसको राज्यपाल के सामने पेश नहीं किया गया। इसके अलावा रिपोर्ट ये बताती है कि दिल्ली प्रशासन ने विदेशी शराब की दरों में, यानी कि जो आपका शराब फॉरेन से आती है, इसके अलावा जो आपका बियर है, इसमें जो प्रति पेटी 50 जो है पैसे की जो 50 जो पैसा लगता था, जो शुल्क लगता था, उस शुल्क में भी, उस शुल्क को भी हटा दिया गया, जिससे लाइसेंस धारियों को अनुचित तौर पर जो है फायदा मिला। इसके अलावा इससे जो खुदरा बिक्री थी, शराब की जो खुदरा बिक्री थी, जो रिटेल लेवल पर बिक्री होती थी, वो बहुत ज़्यादा सस्ती हो गई और सस्ती होने की वजह से जो आपकी दिल्ली सरकार है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। ऐसा माना जाता है, हमने पहली बात की, तकरीबन 580 करोड़ रुपए का नुकसान देखने को मिला था। यही आरोप जो है दिल्ली के मुख्यमंत्री और उनके जो तमाम अन्य साथी हैं, जैसे कि दिल्ली के जो दिल्ली के जो पूर्व शिक्षा मंत्री थे मनीष सिसोदिया, उन पर भी यही आरोप जो है लगाए गए थे। तो ये हमने आरोपों की भी यहाँ पर बात कर ली है और इससे जुड़े जो तमाम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो भी यहाँ पर समझ लिए हैं। अब अंत में एक प्रश्न है हमारे पास, प्रश्न आपका प्रीलिम्स का है और ईडी यानी कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट से जुड़ा हुआ है। तो इसके संबंध में हमें इन कथनों पर विचार करना है। हमारा पहला कथन है कि ये वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अंतर्गत कार्य करता है। हमारा दूसरा कथन है कि रा, राहुल नवीन को प्रवर्तन निदेशालय का प्रभारी निदेशक जो है नियुक्त किया गया है। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा कौन से कथन है ये सही है या फिर है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि सवाल का सही जवाब क्या है, और मुझे उम्मीद है कि आप सवाल का सही जवाब दे पाएंगे, और अगर आप जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो इंटरनेट पर आप इसके जवाब को ढूंढ सकते हैं। मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।